नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस वर्ष हमारी आज़ादी को 75 साल कंप्लीट होने वाले हैं। तो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने एक मैगजीन या आप कह सकते हैं कॉमिक निकाली है, जिनमें बात की गई है उन वुमेन्स की जो फ्रीडम स्ट्रगल में इतनी ज़्यादा रिकॉग्नाइज नहीं रही हैं, बट यहां पर उन्हें रिकॉग्नाइजेशन देने की कोशिश की गई है। अब जैसा कि आप जानते हैं कि जो भी पर्सनैलिटी आपकी न्यूज़ में रहती है, यूपीएससी उनके ऊपर आमूमन क्वेश्चन पूछ लेती है। जैसे यहां पर पहले क्वेश्चन में आपसे कुछ लीडर्स के बारे में पूछा गया है और कुछ इसी तरह का आपका दूसरा क्वेश्चन भी है। तो आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे कुछ ऐसी पर्सनैलिटी को जो रिसेंट टाइम में न्यूज में रही है, because आपकी कल्चर मिनिस्ट्री ने इनके बारे में एक कॉमिक रिलीज की है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ एक प्रोग्राम शेयर करना चाहता हूं। देखिए दोस्तों, जैसे ही यूपीएससी प्रीलिम्स आपके करीब आता है तो आपको एक ऐसे कोर्स की जरूरत होती है जहां पे आप स्टैटिक और करंट अफेयर दोनों को तुरंत ही रिवाइज कर सकें। अब यहाँ पे हम आपके लिए लेके आए हैं तेजस प्रोग्राम। ये एक तरह का प्रीलिम्स क्रैश कोर्स है उन स्टूडेंट्स के लिए जो 2022 का अटेम्प्ट देने वाले हैं। इस प्रोग्राम के अंडर लगभग 250 आवर्स में हम आपका कंप्लीट सिलेबस कवर करेंगे, चाहे वो स्टैटिक पार्ट हो चाहे वो आपका डायनामिक पार्ट हो यानी करंट अफेयर। इसमें ना केवल आपको स्टैटिक बुक्स की नॉलेज मिलेगी बल्कि एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी कवर होंगे और साथ के साथ 500 दिनों के आपके करंट अफेयर भी कवर होंगे, ताकि आप होलिस्टिकली अपने सिलेबस को कवर कर सकें। अब जैसे ही आप एक लेक्चर अटेंड करते हैं तो इसके बाद आपको चाहिए एक रेगुलर फीडबैक, जहां पे आपको ये समझ में आ सके कि आपको ये टॉपिक कितना समझ में आया है। तो इसके लिए यहाँ पे होगा आपका एक रेगुलर टेस्ट हर एक लेक्चर के बाद, जिससे आप उस टॉपिक के बारे में अपनी नॉलेज को चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको 15 फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे और साथ के साथ एक डेडिकेटेड मेंटरशिप। इसके अलावा यहाँ पे फोकस इस बात पे भी रहेगा कि कैसे आप अपनी प्रीलिम्स की स्ट्रेटेजी को डेवलप कर सकते हैं और साथ के साथ एलिमिनेशन मेथड को कैसे यूज कर सकते हैं आप अपने प्रीलिम्स एग्जाम में, उसके बारे में भी आपको समझाया जाएगा। अब अगर आप में से किसी को भी इस बारे में और इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप लॉग इन कर सकते हैं video dot only I S dot com पे जाके। आप हमें मेल कर सकते हैं info at the rate only I S dot com पे और साथ के साथ आप कॉल कर सकते हैं इस नीचे दिए हुए नंबर पे। आइए सबसे पहले बात करते हैं Rani Abbakka के बारे में। इनकी मदर का नाम था हिरिया अबाका। अब इन्होंने अपनी मदर को मरते हुए वचन दिया था कि ये पुर्तगीज के अगेंस्ट वॉर लड़ेंगी और अपने देश को उनके चंगुल से आजाद करवाएंगी। तो इसी वजह से इन्हें जाना जाता है कि ये 16वीं सदी में, मतलब लेटर हाफ ऑफ द 16वीं सदी में इन्होंने पुर्तगीज के अगेंस्ट वॉर लड़ी थी और जिसके बाद लगभग 40 सालों तक इन्होंने अपने देश के ऊपर पुर्तगीज की नजर तक नहीं पड़ने दी और कई बार इसीलिए इन्हें अभया रानी के नाम से भी जाना जाता है।
अब यहां पे इनकी जो कैपिटल सिटी थी उसका नाम था पुतगी और ये राज्य आपका कोस्टल कर्नाटका में पड़ता था, जहां अब हम तुलुनाडु को देखते हैं। ये चौटला डेंसिटी से बिलोंग करती थी और इनकी स्टोरी कुछ इस तरह से है, जैसे इनकी मदर बहुत ज्यादा बीमार चल रही थी, उस समय इन्होंने अपनी मदर को वचन दिया था कि आने वाले समय में पुर्तगीज को अपने देश से निकाल देंगी। अब जैसे ही ये शासन को संभालती हैं तो ये अपनी प्रजा को ये कहती हैं कि भाई हम किसी तरह का ट्रिब्यूट नहीं देंगे पुर्तगीज को और ना अपना कोई सामान बेचेंगे इन्हें। अब इसकी वजह से जो पुर्तगीज हैं वो काफी नाराज हो जाते हैं। उनका जो बेंगलुरु में स्टेशन था जहां पर उनकी आर्मी रहती थी, उन्होंने अटैक कर दिया यहाँ पे। अब इसके बाद ये बेंगलुरु को जीतते हैं। अब जैसे ये बेंगलुरु वाले हार जाते हैं रानी अबाका से, तो वो गोवा की तरफ भागते हैं जहां पर पुर्तगीज का मेन स्टेशन था। अब गोवा से वो अपनी आर्मी लेके फिर से रानी अबाका के ऊपर अटैक करते हैं, बट लगभग 40 साल तक पुर्तगीज का यह सपना पूरा नहीं होने देती रानी अबाका। आइए अब बात करते हैं मतंगिनी हज़ारा के बारे में, जो 1870 में पैदा हुई थी और बहुत गरीब तबके की पिजिन फैमिली में बिलोंग करती थी। इनका जन्म वेस्ट बंगाल में हुआ था। इनकी शादी बहुत कम उम्र में हो जाती है, 12 साल की उम्र में, और इनके हस्बैंड की डेथ भी बहुत जल्दी ही हो जाती है जब ये सिर्फ 18 साल की थी। अब इन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था कि ये जिए तो किसके लिए जिए। अब आपको तो पता ही होगा कि 1905 में बंगाल पार्टीशन का समय है और इस समय इनका रुझान इंडियन पॉलिटिकल या आप ये कह सकते हैं इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट की तरफ जाता है। और धीरे धीरे जब इन्हें गांधी जी के बारे में पता लगता है लेटेस्ट स्टेज में, तो गांधी जी इनकी इंस्पिरेशन बन जाते हैं इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में। इसके बाद 1932 में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। बाद में इन्हें सॉल्ट एक्ट के अंडर अरेस्ट भी किया गया था। हालांकि इनकी आंखें बहुत कमजोर हो चुकी थी, बट फिर भी ये चरखा चलाकर अपने लिए खादी खुद बनाती थी। अब क्योंकि इनका रुझान गांधी फिलॉसफी की तरफ था, तो कई बार इन्हें गांधी भूरी भी कहा जाता था, मतलब ओल्ड लेडी गांधी। अब जैसा कि आपको पता होगा कि ये मिदनापुर से थी और क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान इन्होंने एक मार्च स्टार्ट की थी मिदनापुर में। अब अंग्रेजों ने इस मार्च को रोकने की कोशिश की थी। उसी दौरान अंग्रेजों की गोली लगने के कारण ये शहीदी को प्राप्त होती हैं और कुछ इस तरह का कंट्रीब्यूशन रहा है मतंगिनी हज़ारा का इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में। आइए अब बात करते हैं चिकाली इल्मा के बारे में। देखिए, 20वीं सदी की स्टार्टिंग में जैसा कि आप जानते हैं कि भारत दो तरह के युद्ध लड़ रहा था, एक तो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट और दूसरा इंडिया में ही कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट। अब ये जो आपकी चिकाली इल्मा थी, ये लोअर स्ट्रेटा ऑफ सोसाइटी से बिलोंग करती थी, मतलब दलित वुमेन थी, जो कि उस स्ट्रेटा से बिलोंग करती थी जो वॉशरमैन की कैटेगरी में आते हैं। अब होता क्या है कि इनकी शादी हो जाती है लगभग 11 साल की उम्र में और इनके 6 बच्चे होते हैं।
अब जो आपके वॉशरमैन होते हैं तो इनको कई बार जैसे बेगारी वगैरह परफॉर्म करनी पड़ती है, तो इस तरह के काम की वजह से इनकी जो इनकम थी वो बहुत कम थी। अब क्योंकि इनकम कम थी तो इनकी फैमिली का गुजर बसर नहीं हो रहा था, तो इन्होंने ये सोचा कि अब मैं किसानी करूंगी। अब किसानी करने के लिए इन्होंने पास के किसी जमींदार से जमीन किराए पे ले ली, मतलब आप टेनेंट फार्मर बोल सकते हैं इन्हें। अब जब इन्होंने ये जमीन किराए पे ली या भाड़े पे ली तो इन्होंने बहुत से लोगों के यहां पर बेगारी सिस्टम के अंडर परफॉर्म करने से मना कर दिया, मतलब फोर्स लेबर जो है उसके लिए मना कर दिया। अब क्योंकि इन्होंने बेगारी से मना कर दिया था तो जो हायर कास्ट थी उनको ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं ये उनकी बात को नकार रही हैं और इससे गुस्सा आकर उन्होंने इनके खेतों में आग लगाने की कोशिश की। अब इस बीच में इनका झगड़ा हो जाता है किनसे, जमींदारों से। अब जैसे ये जमींदारों से झगड़ते हैं तो इनके एक बेटे की मृत्यु हो जाती है और इनके पति और कुछ बच्चों को पुलिस जेल में डाल देती है। इसके बाद इन्होंने लोकल कोर्ट में अपने राइट के लिए केस लड़ा और वो जीती भी। इसके बाद इन्होंने ये सोचा कि ऐसे ही कुछ और भी गरीब लोग होंगे जिनकी उन्हें मदद करनी चाहिए, तो ये उसके लिए भी सामने आई। साथ के साथ इन्होंने इंस्पायर किया और भी बहुत सारी महिलाओं को ताकि वो लड़ सके अपनी जमीन और डिग्निटी के लिए। और आगे चलकर इन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया को ज्वाइन किया, जिसकी ये एक्टिव मेंबर बनी। और आगे चलकर इन्होंने लैंडलॉर्ड्स और निजाम के रजाकर आर्मी के अगेंस्ट इन्होंने फाइट की। और यहां पे आपने एक चीज जो याद रखनी है, ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती थी, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश वाला एरिया, क्योंकि उस समय तो ये एक ही था। इनकी मृत्यु 10 सितंबर 1985 में हुई थी। आइए अब बात करते हैं पार्वती गिरी के बारे में। अगर बात की जाए पार्वती गिरी की तो इनके फादर थे धनंजय गिरी। अब यहां पे आपको याद रखना है कि इनके जो फादर थे वो विलेज हेडमैन थे और काफी अच्छी खासी जान पहचान थी इनकी गांव में। बट ये इन्फ्लुएंस में आते हैं अपने अंकल के, जिनका नाम था रामचंद्र गिरी, और वहां से इनके अंदर फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में जिज्ञासा जागती है। जब ये स्कूल में थी इन्होंने महात्मा गांधी जी के बारे में पढ़ा और जिसके बाद से ये फ्रीडम स्ट्रगल की तरफ और ज्यादा उत्सुक हो गई। धीरे धीरे अपने अंकल की बातें सुनकर, जैसे घर में और भी बहुत से फ्रीडम फाइटर्स आते थे तो उनकी बातें सुनकर इनका ध्यान और ज्यादा इन्वॉल्व हुआ किसकी तरफ, फ्रीडम स्ट्रगल की तरफ। इन्होंने काफी छोटी एज में ही फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किया। जब ये लगभग 16 साल की ही थी तब इन्होंने पार्टिसिपेट किया था क्विट इंडिया मूवमेंट में। उसके अलावा इन्होंने गांधीयन स्टाइल को अडॉप्ट किया था अपने जीवन में भी और अपनी कार्यशैली में भी। उसके अलावा 1940 में इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की थी जिससे ये पार्टिसिपेट कर सके गांधी जी के खादी आंदोलन मूवमेंट में। उसके अलावा इन्होंने एक बार सभी वकीलों को यह कहा था कि उन्हें अंग्रेजों की मदद नहीं करनी चाहिए और उन्हें कोर्ट्स को खाली कर देना चाहिए। अब जो वकील कोर्ट को खाली करके नहीं गए तो इन्होंने उनको चूड़ियां पकड़ा दी थी।
एक बार क्या होता है कि ये एसडीओ ऑफिस जाती हैं और वहां पर ऑफिस खाली होता है, तो ये अपने दोस्तों के साथ होती हैं वहां पे। तो एक अपने दोस्त को कहते हैं कि तुम वकील बनो और दूसरे को कहते हैं कि तुम पीएन बन जाओ। जैसे ही इस ऑफिस में एक्चुअल एसडीओ एंटर करता है ना, तो ये अपने दोस्त को कहते हैं कि इसे रस्सी से बांध दो, और इसी दौरान पुलिस आ जाती है बीच में। अब जैसे ही पुलिस आती है तो इनको अरेस्ट कर लिया जाता है और इन्हें लगभग दो साल की सजा दी जाती है। अब क्योंकि इन्होंने अर्ली एज में अपनी एजुकेशन को छोड़ दिया था, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आजाद होता है तो इसके बाद ये प्रयाग महिला विद्यापीठ में जाती हैं और प्रयाग में जाकर अपनी पढ़ाई को कंप्लीट करती हैं। वापस आकर ये रिलीफ वर्क में लग जाती हैं, जहां पर जैसे कई अमेरिकन एसोसिएशन के साथ मिलकर इन्होंने पब्लिक हेल्थ के लिए काम किया संबलपुर डिस्ट्रिक्ट में। उसके अलावा इन्होंने कस्तूरबा गांधी मातृ निकेतन खोला, जहां पर इन्होंने महिलाओं और ऑर्फन्स के लिए आश्रम खोला। उसके अलावा इन्होंने डॉक्टर संतरा बाल निकेतन खोला, जहां पर जिन लोगों को घर से निकाल दिया जाता है उनके लिए आश्रम बनाया गया था। उसके अलावा इन्होंने बहुत सा काम किया था लेप्रोसी को खत्म करने के लिए। उसके अलावा इन्होंने रुक्मणी लत बाल निकेतन भी खोला था, जहां पर इन्होंने गरीब बच्चों को आश्रय देने की कोशिश की थी। इसके अलावा आचार्य विनोबा भावे का जो भूदान मूवमेंट थी उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। इन्हें एक बार राज्यसभा की सीट भी ऑफर की गई थी, बट इन्होंने उसके लिए भी इनकार कर दिया और इस वजह से कई बार इन्हें Mother Teresa of Western Orissa भी कहा जाता है। आइए अब बात करते हैं Gulab kaur के बारे में, जिन्होंने इंडियन जिन्होंने देश को आजादी दिलाने के लिए अपनी शादी तक की परवाह नहीं की। देखिए, इनकी छोटी सी उम्र में शादी हो जाती है और ये अपने पति के साथ, क्योंकि पंजाब में उस समय अंग्रेजों का राज चल रहा था, तो उस समय वहां पर बहुत कठिनाइयां थी। अब इसकी वजह से इन्होंने सोचा कि ये वियतनाम जाएंगे और वहां से ये यूएसए चले जाएंगे और एक आराम की जिंदगी गुजर बसर करेंगे। अब जैसे ही ये दोनों कपल यानी मान सिंह इनके पति और Gulab kaur वियतनाम पहुंचते हैं, इनकी मुलाकात होती है कुछ ऐसे लीडर्स के साथ जो गदर पार्टी से जुड़े हुए थे। अब यहां पर गदर पार्टी के जो पॉलिटिकल लीडर्स थे जो इनसे मिलते हैं, वो इन्हें समझाते हैं कि कैसे देश की आजादी के लिए ये पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इन्हें वापस देश लौट के चलना चाहिए। अब एक समय के लिए तो ये दोनों हस्बैंड वाइफ मान जाते हैं कि हम देश की आजादी के लिए काम करेंगे, बट जो इनके पति थे मान सिंह, उनका एक बार मन बदल जाता है और वो डिसाइड करते हैं कि वो वियतनाम से यूएसए की तरफ जाएंगे। अब इस समय Gulab kaur के लिए ये डिसीजन लेना बहुत ही मुश्किल था, बट इन्होंने अपने पति से पहले देश को चुना और इन्होंने उनका साथ छोड़ दिया और ये वापस भारत लौट आई।
भारत में आने के बाद से इन्होंने गदर पार्टी के साथ मिलकर बहुत से काम किए, जैसे गदर पार्टी की जो लिटरेचर डिस्ट्रीब्यूशन था उसकी जिम्मेवारी इन्हीं को दी गई थी। अब अंग्रेजों की नजर पड़ती है इनके ऊपर कि भाई कि ये तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट जनता को भड़काने का काम कर रही है, तो इस वजह से इन्हें सेडिशन लॉ के अंडर अरेस्ट कर लिया जाता है और इन्हें तरह तरह की यातनाएं दी जाती हैं। ऑल्दो 1936 में इनकी मृत्यु हो जाती है, बट जितना भी इनका जीवन था वो सारा का सारा समर्पित था देश को। एक लेखक है सरदार केसर सिंह, इन्होंने एक किताब लिखी है गदर दी ती। ये Gulab kaur की ही कथा है। अगर आपको समय मिले तो आप इस किताब को भी पढ़ सकते हैं। आइए अब बात करते हैं Padmaja Naidu के बारे में, जो कि बेटी है सरोजनी नायडू की। अब जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सरोजनी नायडू ने भारत की आजादी के लिए बहुत सा काम किया है। अब अपनी मां से सीखते हुए इन्होंने भी भारत की आजादी में बहुत बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया है। इनकी बचपन की एक दोस्त थी जिनका नाम था रत्नाबाई पेटिट। ये आगे चलकर मोहम्मद अली जिन्ना की वाइफ बनती हैं। इसके अलावा ये ज्वाइंट फाउंडर रही हैं Indian National Congress in Hyderabad की। इनके ऊपर बहुत सा इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है गांधी जी का, जहां पर इन्होंने एक बार गांधी जी की स्पीच सुनी थी और उसके बाद ये बायकॉट फॉरेन गुड्स मूवमेंट में जुड़ी। इसके बाद 1942 के क्विट इंडिया मूवमेंट में जुड़ी। तो लगभग आजादी के दौरान भी इन्होंने बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट किया। अब जैसे ही देश आजाद होता है 1950 में, इसके बाद इन्हें इलेक्ट किया जाता है इंडियन पार्लियामेंट में। हालांकि ये उस दौरान बीमार हो जाती हैं, जिसके कारण इन्हें रिजाइन करना पड़ता है अपनी पोस्ट से। 1956 में इन्हें इन्हें बंगाल का गवर्नर अपॉइंट किया जाता है, जहां पर ये 10 साल 209 दिन बंगाल के गवर्नर की पोस्ट पे रहती हैं, जिसकी वजह से इन्हें यह कहा जाता है कि ये लॉन्गेस्ट फीमेल गवर्नर है बंगाल की। इसके अलावा इन्होंने बहुत से ह्यूमैनिटेरियन वर्क किए हैं, जैसे कि ये जुड़ी हुई थी रेड क्रॉस ऑर्गेनाइजेशन से, जो कि एक इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है। अब जो आपके बांग्लादेश रिफ्यूजी ऑपरेशन था उसके लिए भी चेयरपर्सन यही थी रेड क्रॉस की तरफ से। उसके अलावा ये जुड़ी हुई थी Bharat Sevak Samaj, all India handicraft board और नेहरू मेमोरियल से भी। उसके अलावा इन्होंने अपनी मदर की सारी पोएम्स को इकट्ठा करके एक बुक के तौर पे पब्लिश किया और इस बुक का नाम था द फेदर ऑफ डाउन, जो कि 1961 में पब्लिश की गई थी। इसके अलावा Padmaja Naidu Himalayan zoological park भी खोला गया है, जो कि दार्जिलिंग में लोकेटेड है। अब बात कीजिए Bishni Devi Shah की, तो ये बिलोंग करती है उत्तराखंड से और इन्होंने बहुत से लोगों को इंस्पायर किया था फ्रीडम स्ट्रगल के लिए। देखिए, इनका जन्म हुआ था 1902 में और जब ये महज 14 साल की थी तो इनकी शादी हो जाती है और जब ये महज 16 साल की होती है तो इनके पति का निधन हो जाता है। इसके बाद 19 साल की उम्र में इन्हें भारत की आज़ादी के बारे में पता लगता है और फ्रीडम मूवमेंट के बारे में ये जानती हैं। अब उसी दौरान यानी उन्नीस सौ उनतीस के आसपास आप देखते हैं कि गांधी जी ट्रेवल कर रहे थे नैनीताल के आसपास के एरिया में और इन्होंने गांधी जी की स्पीच सुनी।
अब वहां से ये गांधीयन फिलॉसफी की ओर अपना रुझान बढ़ाती हैं और आगे चलकर ये गांधीयन फिलॉसफी पे और भी कुमाऊं की महिलाओं को जोड़ लेती है अपने आंदोलन के साथ। इसके अलावा इन्होंने पार्टिसिपेट किया था फ्लैग सत्याग्रह में। अब फ्लैग सत्याग्रह के दौरान इन्होंने प्रोटेस्ट किया था ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट। अब क्योंकि बहुत ज्यादा तादाद में लोग वहां पर इकट्ठा हो गए थे तो क्या होता है कि वहां पर लाठी चार्ज स्टार्ट कर देते हैं अंग्रेज। अब लाठी चार्ज स्टार्ट होने के बाद आसपास की जनता में भगदड़ मच जाती है। तो बिशनी देवी शाह जी ने उस समय भारत का तिरंगा अपने हाथ में लिया और इस बिल्डिंग के ऊपर तिरंगे को फहराया था। इसके अलावा 1934 में अंग्रेजों ने उस समय धारा 144 लगा रखी थी बागेश्वर में, मतलब इनके गांव के आसपास के इलाके में। इन्होंने तब भी उत्तरायणी फेयर अरेंज किया था। ऑल्दो इनकी मृत्यु 1974 में हुई थी, बट कहीं ना कहीं आजादी के बाद इनके योगदान को भुला दिया गया था। ये आपकी उत्तराखंड की पहली ऐसी वुमेन थी जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था फ्रीडम मूवमेंट में, और इनके योगदान को याद करते हुए इस बार आजादी के अमृत महोत्सव में इनके बारे में बताया गया है इस कॉमिक में। आइए अब बात करते हैं रानी वेलु नचियार के बारे में। देखिए, जैसे कि आप जानते हैं कि 18वीं सदी की स्टार्टिंग में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी अपने पैर जमा चुकी थी इंडिया में। अब यहां पर जो उनकी भूख थी ना लैंड के लिए, वो बढ़ती जा रही थी। अब उस समय की बात है कि एक राजा हुआ करते थे सेतुपति, उनकी इकलौती बेटी थी वेलु नचियार। क्योंकि ये इकलौती बेटी थी तो इनके लालन पालन में किसी तरह की कोई कमी नहीं रखी गई, मतलब इनको अच्छी एजुकेशन दी गई, इन्हें युद्ध कलाएं सिखाई गई, जैसे इन्हें ट्रेनिंग दी गई थी कॉम्बैट में, जहां पर इन्हें वलारी, सिलंबा और हॉर्स राइडिंग जैसी चीजें सिखाई गई थी, साथ के साथ आर्चरी भी। अब जब ये महज 16 साल की होती हैं तो इनकी शादी कर दी जाती है। अब क्या होता है कि अंग्रेज जो है इनके पति के राज्य पे अटैक कर देते हैं, मतलब आक्रमण कर देते हैं। अपने देश को बचाने के लिए इस लड़ाई में इनके पति शहीद हो जाते हैं और ये वहां से बहुत मुश्किल से ही बचकर निकल पाती हैं। इसके बाद लगभग 8 साल तक ये डिंडुगल में रही under the protection of Palaikar Kopila. अब यहां पर ये सोचती हैं कि मुझे किसी भी तरह प्रतिशोध लेना है अंग्रेजों से। अब इसके लिए ये जाकर मिलती हैं हैदर अली से, जो कि मैसूर के निजाम थे। अब क्योंकि रानी जी को बहुत सी लैंग्वेज के बारे में ज्ञान था, तो इन्होंने अपनी उर्दू भाषा से प्रभावित किया मैसूर किंगडम के निजाम को, यानी हैदर अली को। अब इनकी बात से प्रभावित होकर निजाम ने इन्हें दिंदुगल फोर्ट दिया और साथ के साथ और साथ के साथ मंथली 400 गोल्ड कॉइन देने का वचन दिया। इसके अलावा इन्हें आर्मी भी प्रोवाइड की गई और हथियार भी प्रोवाइड किए गए। आगे चलकर रानी जी ने अंग्रेजों के साथ युद्ध किया और अंग्रेजों को अपने देश से खदेड़ कर बाहर निकाल दिया।
अब देखिए, झांसी से आप झांसी वाली रानी को तो जानते ही होंगे, बट झलकारी बाई के बारे में आपने शायद नहीं सुना होगा। अगर बात कीजिए झलकारी बाई की तो इनका जन्म हुआ था 1830 में भोजला में। अब ये अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी और इन्हें बचपन से ही कोई भी महिलाओं वाले शौक पसंद नहीं थे। मतलब आप ये समझिए कि इन्हें चूड़ी तक पहनना पसंद नहीं था। इनकी आयु बहुत छोटी होती है जब इनकी माता की मृत्यु हो जाती है और इसके बाद इनका लालन पालन इनके पिताजी ने किया था। अब इनके पिताजी ने ना केवल इन्हें गृह कार्यों में दक्ष बनाया बल्कि इन्हें तलवार, बो एरो ये सब चलाना भी सिखाया, जिसकी वजह से ये युद्ध कला में माहिर हो गई। कहा तो यहां तक भी जाता है इनकी बहादुरी के बारे में कि एक बार ये जंगल में लकड़ी काटने गई थी तो इन पे तेंदुए ने आक्रमण कर दिया था, तो इन्होंने निहत्थे ही उस तेंदुए को मार दिया। उसके अलावा जो इनके गांव के सरपंच थे उनके घर में एक बार डकैत घुस जाते हैं और उनको भी इन्होंने मार भगाया था। अब इसकी वजह से इनकी जो बहादुरी के चर्चे हैं वो आसपास के गांव में फैलने लगे और न्यायपुरा में रहने वाले एक सैनिक पूर्ण सिंह ने इनके बारे में सुना और उन्होंने इनके साथ ब्याह रचाया। एक बार ये रानी लक्ष्मीबाई जी से मिलती हैं और उस समय रानी लक्ष्मीबाई जी ने इन्हें कहा था कि वो बिल्कुल उनके जैसे ही दिखती हैं और इसी के बाद रानी लक्ष्मीबाई जी ने इन्हें दुर्गा दल का चीफ बनाया। अब होता यह है कि 1858 में जब झांसी पे ह्यूज रॉस अटैक करते हैं तो उस समय झांसी की रानी की आर्मी के बहुत से लोग मर जाते हैं। तो उस समय ये रानी जी को सलाह देती हैं कि आप भेष बदलकर यहां से निकल जाइए और मैं आपकी जगह बैटलफील्ड में जाऊंगी। अब ये लगभग एक दिन तक अंग्रेजों से लोहा लेती हैं। जब बाद में इन्हें ह्यूज रॉस की आर्मी पकड़ती है तब उन्हें समझ में आता है कि रानी लक्ष्मीबाई नहीं बल्कि उनके भेष में झलकारी बाई हैं। और जब इन्हें पकड़कर ह्यूज रॉस के पास ले जाया जाता है तो उस समय इनके जो सिपाही है वो ये कहता है कि ये औरत बिल्कुल पागल है साहब। अब जब ये बात सुनते हैं ह्यूज रॉस तो कहते हैं कि अगर यहां पर एक परसेंट भी महिलाएं इनकी तरह पागल होती तो शायद आज हम इस जमीन पर खड़े भी ना हो पाते। तो ऐसी अद्भुत पर्सनैलिटी थी झलकारी बाई की। ऑल्दो अंग्रेजों ने इन्हें पकड़ लिया था बट ये उनसे बचकर एक बार फिर से भागती हैं और अगली सुबह फिर से रानी लक्ष्मीबाई के भेष में अंग्रेजों के साथ लड़ती हैं। इस लड़ाई के दौरान इनके पति की मौत हो जाती है। इस युद्ध के दौरान झलकारी बाई भी शहादत प्राप्त करती हैं। आज की वीडियो में इतना ही। इन सारी वीरांगनाओं को टीम ONLYIAS की तरफ से शत शत नमन।